आम आदमी पार्टी मध्य nagpur ने मोतीबाग की गटर लाइन समस्या का हल नहीं निकालने पर मंगलवारी जोन कार्यालय पर प्रभात अग्रवाल के नेतृत्व में ताला ठोक कर अपना विरोध जताया है। कई सालों से मनपा ने मोतीबाग गटर लाइन को कभी भी साफ नहीं किया, खुली गटर लाइन को ढककर नहीं लगवाया, कई जगह से टूटी हुई गटर लाइन को ठीक करने का काम भी नहीं किया। 2017 में मनपा द्वारा बनाए गए शौचालयों के गड्ढे भर चुके हैं, उन्हें साफ करने की जिम्मेदारी से मनपा प्रशासन ने पल्ला झाड़ दिया है। आम आदमी पार्टी मध्य nagpur द्वारा 27 अप्रैल 2017, 3 मई 2017, 11 अक्टूबर 2017 और 31 जनवरी 2018 इन तारीखों पर कई बार उपायुक्त मंगलवारी जोन को मोतीबाग रेलवे क्रॉसिंग के पास के निवासियों की कई पत्रों के द्वारा गटर लाइन की समस्या को लेकर निवेदन दिया गया। उसके बावजूद भी पिछले तीन साल में मनपा की तरफ से कोई अधिकारी सफाई के लिए इस परिसर में नहीं आया है। अधिकारी और कर्मचारियों की बेरुखी के कारण नागरिकों को भारी गंदगी में रहने को मजबूर होना पड़ रहा है। गटर लाइन खुली होने के कारण कई जगह से टूट चुकी है। अपने कर्तव्य का निर्वहन नहीं करके अधिकारी उल्टा आप कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार करने की जल्दबाजी दिखा रहे हैं। 2017 में आम आदमी पार्टी के आंदोलन करने पर ही मनपा द्वारा लगभग 90 शौचालयों का निर्माण इस क्षेत्र में हुआ था, पर 2020 में ही इन सारे शौचालयों के गड्ढे भर गए। कई बार शिकायत करने पर भी मनपा की ओर से कोई साफ करने नहीं आया। इसके कारण लोग फिर से रेल पटरी पर शौच के लिए जाने पर मजबूर है। स्थानीय नागरिकों की समस्याओं को दूर करने के लिए निवेदन देने आए कार्यकर्ता दो घंटे मनपा जोन कार्यालय में बैठने के बाद भी जब जोन अधिकारी राउत नहीं पहुंचने पर तंग आ चुके नागरिक व कार्यकर्ताओं ने कार्यालय को ताला ठोक दिया। कार्यालय में पुलिस पहुंच गई, लेकिन अधिकारी गायब थे। आम आदमी पार्टी के पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए गए पदाधिकारी लापरवाही करने वाले अधिकारियों पर कार्रवाई करे और उन्हें निलंबित किया जाए, ऐसी मांग आम आदमी पार्टी के संगठन मंत्री नीलेश गोयल ने की है। इस मौके पर nagpur युवा मोर्चा अध्यक्ष गिरीश तितरमारे, विजय धकाते के अलावा बस्ती की कई महिलाएं भी मौजूद थी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।